Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आज है दिव्य मंगलवार और साथ ही अष्टमी तिथि है। सरल से उपाय जो आसानी से आप घर पर कर लेंगे, जीवन बदलने वाले हैं और परिवर्तन आना ही है। रोग कर्ज से भी मुक्ति होगी, दुख दरिद्रता का नाश होगा और जीवन में कहीं ना कहीं दुख आप पा रहे हैं तो सभी का अंत होगा। आरंभ करते हैं, देर न करते हुए सबसे पहला कार्य आप सभी को क्या करना है। अगर आपको भारी रोग हो गया है, शत्रु बाधा परेशान कर रही है, किसी ने कुछ आपको वश में कर लिया है, कोख बंधन हो गया है, व्यापार में गति नहीं है, कुल मिलाकर सभी के लिए यह उपाय किया जा सकता है घर पर बड़े सरलतम तरीके से। आप सभी को हनुमान जी की फोटो या प्रतिमा विराजमान कर लेनी होगी और साथ ही महिला पुरुष कोई भी बच्चा भी इस उपाय को कर सकता है। रोग का भान करते हुए सबसे पहले हनुमान जी के सामने एक जल का लोटा रख दीजिए और थोड़ा सा ले लीजिए संकल्प, अक्षत ले लीजिए, चावल अपने हाथ में ले लीजिए या फूल ले सकते हैं, एक रुपये का सिक्का ले सकते हैं, अपने दाहिने हाथ में ले लीजिए, नाम गोत्र और बोल दीजिए कि प्रभु हे हनुमान जी महाराज, मैं आज इस कामना से यह सरल उपाय करने जा रहा हूँ, मुझे आशा है आप इस उपाय को सिद्ध करेंगे। ऐसा कहते हुए आप सभी को उस जो संकल्प का चावल इत्यादि लिए हैं छोड़ देना है ज़मीन में। उसके पश्चात जो है आप सभी को एक चौमुखा दीपक भी लगाना होगा। चौमुखा दीपक लगाएं या सामान्य दीपक लगाएं, आपकी इच्छा है, परंतु यह सर्वश्रेष्ठ माना जाता है किसी भी पूजा पाठ को शुरू करने से पहले दीपक लगा लिया जाए। साथ ही संभव हो तो कुछ घर पर बना लीजिएगा, कुछ भी मीठा इत्यादि, चूरमा या लड्डू या जो है बाजार से भी ला सकते हैं, आपकी इच्छा है, समर्पित कर दीजिए। अब आप सभी को जैसा मैंने बताया, जो भी आपकी मनोकामना है उसको ध्यान में रखते हुए आप सभी को इस सरल से मंत्र का कम से कम 21 बार या 51 बार जाप करना होगा। बहुत सरल मंत्र है, चाहे तो गूगल से ले सकता है, स्क्रीन मैंने आपको दिखाया है, इसको बोलना है आप सभी को 11 या 21 बार या इससे अधिक आपकी इच्छा है। वह मंत्र इस प्रकार से है: ओम नमो भगवते रुद्र अवताराय सर्वशत्रु संहाराय सर्वरोग हराय सर्ववशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। बहुत सरल मंत्र है, एक दो बार आप शुद्ध तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो तत्काल आपको फल मिलना आरंभ हो जाएगा। पहला उपाय है जो सरलतम तरीके से आप सभी को इस पवित्र मंगलवार की शाम के समय घर पर बड़े सरलतम तरीके से करना है, निश्चित ही लाभ मिलेगा। इससे पहले दीपक का उपाय आपको बताया गया है, कृपया वो वीडियो भी देखिए, उसमें लौंग के उपाय भी हैं, बहुत सरलतम विधि से है, करके देखिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। पहला उपाय जाना। दूसरा उपाय, आप सभी को अपने बच्चे के नाम के या स्वयं के नाम से बहुत अधिक परेशानियां मिल रही है ना जीवन में, भाग्योदय नहीं हो रहा है, तो एक पीपल का पत्ता जिसमें आपको काले तिल रखने हैं और साथ ही गुड़ का टुकड़ा रखना है, ठीक है, गुड़ का टुकड़ा रखना है, काले तिल रखने हैं पीपल के पत्ते में। बहुत शुभ माना जाता है यह उपाय भी सर्व कार्य सिद्धि के लिए है। पूरे घर में इसमें घूम जाना है, सभी घर के व्यक्तियों का स्पर्श करा लेना है। अगर घर के सदस्य घर से बाहर हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, उनका नाम और गोत्र बोलते हुए हनुमान जी के चरणों में काले तिल पीपल के पत्ते में रखकर, उसमें रखकर एक टुकड़ा गुड़ का समर्पित कर देने से हनुमान जी तत्काल दर्शन देते हैं, रोग कर्ज काट देते हैं और कहीं ना कहीं जीवन में दुख दरिद्रता का आगमन है, कहीं ना कहीं पूरा परिवार अशांति मानसिक दोष से जूझ रहा है, तो शाम के समय यह उपाय किसी चमत्कार से कम नहीं है। करके देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। यह हो गए दो उपाय। बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की, जो घर पर आपको मंगलवार के दिन पवित्र रूप से करना है। आप सभी को एक कोई कटोरी ले लेनी है, उसमें डाल देने हैं दो कपूर के टुकड़े, ठीक है, और अपने हाथ में दो लौंग का जोड़ा भी ले लेना है। दो लौंग का जोड़ा लेने से पहले अपने खिड़की दरवाजे थोड़ी देर के लिए खोल दीजिएगा। घर की नकारात्मकता पूर्ण रूप से बाहर चले जाएगी और सकारात्मकता का आगमन होगा। तो जो लौंग का जोड़ा आपने लिया है, पूरे घर में घूम जाना है। पवित्र स्थान पर पूरे पूरे परिवार के जो सभी कमरे हैं वहाँ घूम जाना है, अपवित्र स्थानों पर न जाएं। अब आप सभी को घूमने के बाद उस लौंग के जोड़े में अपनी मनोकामना भी बोल देनी है देखते हुए, और दुख तकलीफ भी बोल देनी है। हनुमान चालीसा चला कर रखें मोबाइल टेप रिकॉर्डर में शाम के समय अति उत्तम होगा। अब आप सभी को यह कपूर को प्रज्वलित कर कर देखिए, प्रज्वलित कर लीजिए माचिस वगैरह से। उसके बाद जो लौंग का जोड़ा है उसमें स्वाहा कहते हुए आप सभी को समर्पित कर देना है। और जो हल्की सी कपूर और लौंग की धुनी सी जमेगी उसे पूरे घर में आपको उसका धुआं करना है। इससे आपके जीवन में आप स्वयं ही सकारात्मक परिवर्तन देखेंगे, जीवन में दुख बीमारियों का नाश होते हुए खुली आंखों से देखेंगे। हनुमान जी महाराज प्रत्यक्ष देवता के रूप में हमारे घर के आसपास विद्यमान है, हमारे परिवार में विद्यमान है और इस कलयुग में ग्यारहवें रुद्रावतार के रूप में महादेव के जाने जाते हैं। आज अष्टमी तिथि है, दुर्लभ दिन है, करके देखिएगा, निश्चित ही लाभ मिलेगा। साथ ही गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए पांच दीपक, जो कि आप सभी चाहे तो लंबी बत्ती के लिए, चाहे तो जो है आप घी के बनाएं, चाहे तो तिल्ली का तेल यूज़ करें, चाहे तो आटे का बनाएं, चाहे तो माटी का ले सकते हैं। पांच दीपक अष्टमी तिथि पर घर के मुख्य द्वार पर जरूर से लगाने हैं। आपने यह उपाय सुना भी होगा। गुरुजी कहते हैं एकादशी, अष्टमी, पंचमी, प्रदोष, मासिक शिवरात्रि, इन पर विशेष तिथियों में जो अधिक मास में पड़ रही है, प्रत्येक व्यक्ति को घर के मुख्य द्वार पर कहीं नहीं जा पाने की स्थिति में, जैसे देवालय, पवित्र वृक्ष, जलाशय इत्यादि की न जा पाने की स्थिति में घर के मुख्य द्वार पर कम से कम पांच दीपक पवित्र अष्टमी के दिन लगाना ही है। करके देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ होगा। तो इस तरह से यह जानकारी थी, सरलतम तरीके से करके देखिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। हनुमान जी महाराज का जितना संभव हो आज ध्यान करें, महादेव स्वयं प्रसन्न हो जाएंगे। हनुमान चालीसा का संकल्प लेकर ग्यारह बार, इक्कीस बार या एक बार, दो बार कम से कम शाम के समय पर पाठ करें। और महादेव के शिवलिंग के ऊपर लाल चंदन का जल समर्पित करना, लाल पुष्पों से श्रृंगार करना। आज के दिन लाल रंग की चीज़ें मंगल ग्रह को आकर्षित करती हैं, धन की समस्या दूर करती हैं, कर्ज इत्यादि की भी परेशानी को दूर करने में सहायक है। तो करके देखिए शाम के समय, निश्चित ही लाभ होगा। साथ ही आपके जीवन में एक उपाय और मुझे ध्यान आ रहा है, बहुत अधिक कर्ज हो गया है इन दिनों, कर्ज लोन की समस्या से, धन संबंधी समस्या से सभी व्यक्ति जूझ रहे हैं। तो आप सभी को लौंग का जोड़ा लेना है, जोड़े सहित लीजिएगा। कोई भी कार्य हो दो के स्वरूप में किया जाए तो अति उत्तम इसे माना जाता है। लौंग का जोड़ा लेना है और आप सभी को बटकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए बट वृक्ष के नीचे चले जाना है। अब शाम को पाँच बजे बाद तो बट वृक्ष के नीचे जल नहीं चढ़ाया जाता, इस बात का ध्यान रखें। सामान्य सरल तरीके से बट वृक्ष के नीचे आप सभी को अपने कर्ज का, अपने लोन का, अपनी धन संबंधी परेशानियों का भान करते हुए एक दीपक लगाना है। अब पाँच बजे से पहले कर रहे हैं तो जल के लोटे में डाल लीजिएगा। पाँच बजे के बाद तो आप अपने जो पीड़ा है, कष्ट है, उसका भान करते हुए बटकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए लौंग का जोड़ा अगर बट वृक्ष के नीचे मंगलवार की पवित्र तिथि के दिन समर्पित कर देते हैं तो तुरंत दुख दरिद्रता का स्वयं नाश हो जाता है। अपने आप में विशेष दिन है, करके देखिएगा। जो उपाय आप करने में समक्ष हो, आपके पास जितना समय हो उस अनुसार आप कीजिएगा। कुछ भी समझ में ना आए पूछिएगा, आपका अपना चैनल है, निश्चित ही सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। आज आप 108 की संख्या में गुरुजी कहते हैं विशेष अधिक मास में जब कार्य अटक रहे हों तो 108 की संख्या में कोई भी चीज़ जैसे लाल फूल समर्पित कर सकते हैं, हरा मूंग समर्पित कर सकते हैं, लाल चंदन की टिक्की महादेव पर समर्पित कर सकते हैं, 108 त्रिपुंड बना सकते हैं, त्रिशूल की आकृति बना सकते हैं, कुल मिलाकर 108 की संख्या होनी चाहिए। तो इस तरह से जो है यह जानकारी थी। आपके लिए वीडियो उचित रहा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कमेंट्स बॉक्स में जय श्री बालाजी महाराज लिखना ना भूलें। हर हर महादेव।